वेलकम टो सूप मेडिकोस आज के वीडियोस में हम जानेंगे कि टेड़ी वेक हम लोग कैसे लगाए उसको लगाने से पहले हम लोग सबसे इंपॉर्टिन चीज को जानना चाहिए जैसे कि हम आयम जो लगाते हैं हाथ पे जो बाजू में लगाते हैं वो कौन से मजरस में हम जो पक्राइं मोर्य पैशन होता है जो आहसे क respondsुंश में अर्टिन होता है और यह यह जो नीचे आ के यहां पर इंसर्शन होता है तो इसे तरीके से यह मजल से हम को टड़ेक। लगाना काया है और क्या precaution लेना है उसके साथ साथ हम लोग देखना है कि सेफटी जोन कितने एरिये में होते हैं देखिये जो टेडवेक का इंजेक्शिन होता है वो लोग कई तरीके से लगाते हैं जो मेडिकल प्रेक्टिस्टिशनर रहते हैं लाइक जो होते हैं कोई-कोई इसको जो एक्रोम्यम फोसा है यहां से two fingers below ठीके एक्रोम्यम फोसा से two fingers below triangle बना लेते हैं यानि कि इस तरीके से इस तरीके से triangle वो consider कर लेते हैं तो in between जो होता है यहां पर middle में middle one third में यह एक स़िशन रहता है और इसके साथ शब्स होते ही जो कि square area में लगते हैं इस तरीके से इसको square बना लेंगे मतलब अपने वो square area considerate कर लेंगे फिर उसको भी in between लगाना पड़ता है from the side view तो इसी तरीके से हमने समझा यहां origin होता है और यहां जो होता है इंसर्शन अब इसमें हम लोग जानेंगे कि यहां पर कुछ नर्व होता है जो कि हम लोग को हमेशा safety measure maintain करना परता है तो जो वो नर्व है यहां पर होता है यानि कि अक्रमियम फोसल से साथ 7 cm below जो होते हैं एक्जलरी नर्व होते हैं यहां पर radial nerve भी होता है एक्जलरी नर्व जो होता है पीछे से होते हुए आता है एंडेरियर साइट में तो उसे हम लोग को यह जो है डेंजर जोन है यानि कि हम लोग को जानना चाहिए कि इंसर्शन कहा ह होता है अने जो होता है इस नर्व को एस तो इस नर्व को हम लोग को बचाकर दे ज कि नहीं चैँगे है नोग कि हेसे लाए उसको हम लोग बारी की तरफ से ऐसेचे करके वाश कर लेंगा ठीक है फैंस है वेरिंग हैंड ग्लोफ टाइज जो हैं सेफटी मेजर्स के लिए हम लोग को जो हैंड हैंड वश कर लेंगे फिर ग्लोफ लगा लेंगे and then swab के साथ with alcohol spirits swab जो होते हैं इसको rub कर लेंगे wash कर लेंगे next जो process है इसमें हमने already ये example बता रियो कैसे देना है ये syringe है suppose that इसमें हमने already जो हैं जो medicine से इसमें lot कर लिये हैं करना क्या है कि आप इसे अपनी hand wash तो कर लिया अब इसको आप remove कर लेंगे cover को इस तरीके से cover को remove कर लिए अब ये जो है आपके index finger से support करते हुए इसका जो है air bubbles निकाल लेंगे निकल गया अब इसे तरीके से अब हमें देना कैसे है तो चलिए देखते हैं ये जो स्रेंज है आप देख रहे हैं ठीके अब इसको हम लोग अपने हाथों में स्वाब रखे रहेंगे जो आलकोहल स्वाब है वो ऐसे रखे रहेंगे और ये जो देखे हम इसको जो है 90 डिग्री पे ठीके 90 डिग्री पे इन बेट्वीन हम लोग जहें पुरा अंदर ने जाएंगे क्योंकि ये जो है बोन को टच कर सकता है अनजे से हम इंसर्ट करें तो धीरे धीरे हमने इंजेक्षिन लगाने के बाद इंसर्ट करें थोड़ा सा एस्पारेंट जरूर कर ले क्योंकि वहाँ नर्व होते हैं तो देखें कि नर्व में कहीं नर्व में तो नहीं जा रहा है तो हम थोड़ा सा बैक करके, असपायरेट कर लेके, and then हम अच्छे दरीगे से जो है, जो होते हैं हम लोग देते हैं, and then उसके बाद ये स्रींज को हम लोग रिमूब कर लेंगे, and जो हम लोग कोटन स्वाब लिए हुए रहते हैं, ये जो स्वाब है, इसको अच्छे दरीगे से वहां हम लोग ऐसे करके थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे तो यह जो है प्रोसेस जो है टैट्विक लगाने का प्रोसेस से डेल्टोइट मज़स पर अब इसी तरीके से यह जो स्रींज हमने लिया था इसको डिस्पोज करने के लिए इसको कवर लगा देंगे देखने हैं कवर लगा के इसको डिस्पोज करने तो हमने क्या समझा और भी पेस्ट हुए होता है अगर मज़स को आप चाहते हैं कि मज़स में ही पड़े और तो मज़स को स्क्वीज कर लेंगे इस तरीके से स्क्वीज कर लेंगे तो मज़स जो हैं आप देख रहें तो वार सा उभर जाता है ताकि बोन में या फिर एनिटाप जो हैं डिस्टरबेंस या फिर ना हो तो इस तरीके से हमने आज की वीडियो में जाने कि हम डेल्टोज मज़स में जो इंटर मस्कुलर जो होते हैं के हैं वो सभी हमनोग समझें तो थैंक यू ओल फॉर तुड़ेज आज की वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में कोई और टोपिक पर आएंगे तब तर के लिए बाबाए टेक्या